तो दोस्तों, आज की कहानी की शुरुआत होती है और हमें एक आदमी को दिखाया जाता है, जिसका नाम हम लोकहार्ट जान पाते हैं। और यह आदमी एक बहुत ही बड़ी फाइनेंशियल कंपनी के अंदर काम करता है। हम जान पाते हैं कि लोकहार्ट को एक बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट मिला था, जिसके लिए उस कंपनी के सीईओ की दस्तखत उसे चाहिए थी। लेकिन उसका सीईओ दो हफ्तों की छुट्टी लेकर कहीं मज़े उड़ाने के लिए गया होता है। लेकिन तभी इनकी कंपनी को एक लेटर प्रोवाइड होता है, जिसमें यह लिखा होता है कि इस कंपनी का सीईओ अब कभी वापस नहीं आना चाहता, जिसके बाद कंपनी के सारे बोर्ड मेंबर्स आकर एक दूसरे से मीटिंग करते हैं। जहाँ पर वो लोकहेड को बोलते हैं कि तुम अपने सीईओ के पास जाओ, जो इस वक्त स्विट्जरलैंड में मज़े उड़ा रहा है, और उसे कैसे भी करके तुम वापस लेकर आओ। अब अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि लोकहार्ट स्विट्जरलैंड पहुँच चुका है। अब उस जगह पर जाने के लिए जहाँ पर उसका सीईओ रहता है, तब वो एक कैब बुक करके उसी तरफ़ रवाना हो जाता है। अब कुछ टाइम रास्ता गुजरने के बाद लोकहार्ट जब पहाड़ियों के रास्ते से गुजर रहा होता है, तभी एक अनजान आदमी आकर उस पर ड्रिंक फेंक देता है। तब कैब का ड्राइवर लोकहार्ट को बताता है कि असल में ये इसलिए कर रहा था क्योंकि इनकी 200 साल पुरानी एक सभ्यता है और इस सभ्यता का ये लोग आज भी पालन करते हैं। अब लोकहार्ट जब सीईओ का पता करते हुए एक स्पा पार्लर तक पहुँच जाता है, वहाँ पर उसे पता चलता है कि अब वो अंदर नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ पर विज़िट करने का वक्त अब खत्म हो चुका है। इसकी वजह से वो वहाँ पर मौजूद किसी भी इंसान से नहीं मिल सकता। लेकिन वो उस स्पा के मैनेजर से मिलकर बताता है कि मैं बहुत दूर यानी न्यूयॉर्क से आया हूँ, मुझे अपने सीईओ पेम्प्रू से मिलने दिया जाए। लेकिन उसका मैनेजर उसे शाम पाँच बजे तक वेट करने के लिए बोलता है। अब इसी वजह से लोकहेड भी उसी होटल में वक्त गुजारने के लिए सोचने लगता है। अब जब वो होटल के लिए जाता है तभी रास्ते में अचानक से उसका एक्सीडेंट भी हो जाता है और जब उसे होश आता है तब उसे पता चलता है कि उसे तीन दिनों बाद होश आया है। और जब उसकी आँखें खुलती है तब उसे पता चलता है कि वो उसी स्पा के अंदर है जिसमें उसका सीईओ है। यहाँ पर इसकी मुलाकात डॉक्टर वॉल्वर से होती है। हम जान पाते हैं कि वॉल्वर इस मसाज सेंटर का ऑनर भी होता है। अब लोखंड जब उठने की कोशिश करता है तब उसे पता चलता है कि उसके पैर तो टूट चुके हैं और अब वो कुछ टाइम बाद ही चल पाएगा। तब डॉक्टर वॉल्वर उसे बताता है कि ये खबर मैंने तुम्हारे ऑफ़िस के लोगों तक भी पहुँचा दी है और उसकी सेहत के बारे में सलाह देते हुए वो डॉक्टर वहाँ से चला जाता है। अब जब लोकहार्ट वहाँ का पानी पीता है तो देखता है कि उसमें एक खास तरह का कीड़ा होता है, लेकिन इस बात को वो इग्नोर कर देता है और अब वो स्पा सेंटर का नज़ारा देखने के लिए अपने रूम से बाहर आता है और बाहर निकलते ही उसकी मुलाकात उसकी कंपनी के सीईओ से हो जाती है, जिनको वो यहाँ पर ढूँढने के लिए आया था। अब यहाँ पर पेम्प्रो जाना नहीं चाहता था, लेकिन कैसे भी करके लोकहार्ट उसे अपने साथ जाने के लिए कंपनी मना लेता है। अब ये दोनों जब जाने की प्लानिंग करने लगते हैं तो ये लोग वहाँ पर कुछ मौजूद और लोगों को भी बताते हैं कि हम अब वापस जाने वाले हैं और आप लोगों से मिलकर हमें बहुत अच्छा लगा, हम यहाँ पर घूमने दोबारा ज़रूर आएँगे। लेकिन तभी वहाँ पर मौजूद एक लड़की आकर उसे बताती है कि यहाँ आने वाला कोई भी इंसान दोबारा वापस नहीं जाता है और इस लड़की का नाम हम हेना जान पाते हैं। अब हम देखते हैं कि लोकहार्ट फौरन पेम्प्रू के रूम में जाता है, लेकिन वहाँ पहुँचने के बाद वो लापता होता है, जिसके बाद अब लोकहार्ट पेम्प्रू को ढूंढते हुए जल्दी से हॉल तक जाता है, जहाँ वाल्बर भी अपने बाकी साथियों के साथ डिनर कर रहा होता है। यहाँ पर लोकहार्ट आकर बॉल्बर से पेम्प्रू के बारे में पूछने लगता है। तब यहाँ पर वाल्बर उसे बताता है कि पेम्प्रू की तबीयत अचानक से खराब होने लगी, जिसकी वजह से हमें उसे कहीं और भेजना पड़ा। तब यहाँ पर लोकहार्ट को काफ़ी गुस्सा लगता है, जिसके बाद वो बोलता है कि तुम अमीर लोगों को ज़्यादा लूटते हो और बोलता है कि मैं कुछ भी कर रहा हूँ, तुम पेम्प्रो को वापस ज़रूर लेकर जाऊँगा। तभी अचानक से लोकहार्ट देखता है कि उसकी नाकों से ब्लड निकल रहे हैं और इसी दौरान वो वहीं पर गिर के बेहोश हो जाता है। अब हम देखते हैं कि उसे डॉक्टर रूम में लेकर जाता है और वहीं पर हेना की फ़ोटो भी लगी होती है। यहाँ पर डॉक्टर उसे बताता है कि तुम्हारी तबीयत ज़्यादा खराब हो गई है, इसकी वजह से तुम्हें हाइड्रोथेरेपी लेनी पड़ेगी। अब इस बात पर लोकहार्ट भी राज़ी हो जाता है क्योंकि वो सच में काफ़ी ज़्यादा बीमार लग रहा था, लेकिन मौका पाकर लोकहार्ट पेम्प्रू का मेडिकल रिपोर्ट चुरा लेता है।
तभी उसकी नज़र वहाँ पर पड़े एक नीले कलर की दवाई पर पड़ती है जो सारे स्टाफ को दिया जाता है। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि लोकहार्ट की थेरेपी चालू हो जाती है, जहाँ पर उसे ले जाकर एक बहुत ही बड़े वाटर टैंक में डाल दिया जाता है और थोड़ी देर में उसके बदन के आसपास अजीब से कीड़े आने लगते हैं, जिसे देखने के बाद लोकहार्ट बहुत डर जाता है और डॉक्टर उसे फ़ौरन बाहर निकालता है। जब वह फिर से उस वाटर टैंक में अपनी नज़र डालता है तो उसे वहाँ पर किसी भी तरह का कोई कीड़ा दिखाई नहीं देता। अब बाहर आने के बाद लोकहार्ट हेना से कहता है कि वो अपनी साइकिल से उसे थोड़ी बहुत सैर करा दे। और जब हेना उसे लेकर घूमने के लिए निकल पड़ती है तो लोकहार्ट उसे बियर ऑफ़र करता है। अब इसके बाद वो हेना को एक बार में लेकर जाता है, जहाँ पर हेना काफ़ी खुश थी क्योंकि इससे पहले आज तक उसने कभी ऐसा कुछ नहीं किया था और वो आज तक पार्लर से बाहर भी नहीं आई थी। असल में हम जान पाते हैं कि लोकहार्ट की इतनी दूर आने का यह मतलब था कि वो पेम्प्रो की चुराई हुई रिपोर्ट किसी और डॉक्टर को दिखाकर पूछ सकेगा आखिर वहाँ पर माजरा क्या चल रहा है। तो बाहर के कुछ लोग उसे एक जानवर वाले डॉक्टर का पता बता देते हैं। तब वो डॉक्टर रिपोर्ट देकर बताता है कि उसके सारे दांत टूटने वाले हैं और कुछ तो टूट भी चुके हैं और असल में ये उसके डिहाइड्रेशन की वजह से हो रहा है। लेकिन अब लोखन को ये बात समझ में नहीं आती कि ज़्यादातर सारे लोगों को पानी ही पिलाया जाता है तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है। अब वापस ये दोनों फिर से स्पा सेंटर आ जाते हैं जहाँ पर लोखंड के भी दांत अब टूटने लगते हैं, जिसके बाद हम देखते हैं कि लोखार्ट वहाँ के एक रिस्ट्रिक्टेड एरिया में घुस जाता है, जहाँ पर वो देखता है कि बहुत सारी बॉडीज को फ्रीज करके रखा गया है। अब लोखंड वहाँ से चुपके से निकल ही रहा होता है, तब तक वहाँ का डॉक्टर आकर उसे ऐसा करते हुए देख लेता है, जिसके बाद वो डॉक्टर आकर झटके से लोखार्ट को पकड़ लेता है और उसे चेयर पे बाँध देता है, जिसके बाद वो लोखार्ट को बहुत बुरी तरीके से टॉर्चर करता है। लेकिन हम देखते हैं कि लोखार्ट कैसे भी वहाँ से खुद को आज़ाद करके पुलिस स्टेशन तक पहुँच जाता है, लेकिन वो पुलिस वाला भी डॉक्टर वॉल्वर के साथ मिला होता है और उन्हें वापस वो स्टेशन बुला लेता है। और यहाँ पर उस डॉक्टर के साथ पेम्प्रू भी होता है, जो पुलिस के सामने झूठा बयान दे देता है कि लोखंड मुझे ज़बरदस्ती यहाँ से लेकर जाना चाहता है, जिसके बाद अब मजबूर होने के बाद लोखंड को डॉक्टर के साथ वापस जाना पड़ता है। अब लोखार्ट भी इधर स्पा में आने के बाद प्रण ले लेता है कि वो इस स्पा की पूरी सच्चाई सबको बताएगा और तभी वो यहाँ से अब बाहर जाएगा। अब वो फ़ौरन अपने पैरों में लगे हुए प्लास्टर को काट देता है, जिसके बाद उसे पता चलता है कि उसके पैर तो टूटे ही नहीं थे और उसके पैर बिल्कुल ठीक है और वो चल सकता है, जिसके बाद फ़ौरन लोखार्ट हाल में आकर डॉक्टर्स को उल्टा सीधा बोलने लगता है। और वो सारे लोगों को बताता है कि ये डॉक्टर सिर्फ़ तुम लोगों को बीमार करते हैं, ना कि बीमारी से बचाते हैं। तभी लोखंड देखता है कि वहाँ की सारी पब्लिक अचानक से अजीब तरीके से उसकी तरफ़ बढ़ने लगते हैं, जैसे कि उन सबको कोई कंट्रोल कर रहा हो। और ये सारे लोग आकर लोखंड को पकड़ लेते हैं और यहीं से सीन कट होता है। और जब लोखंड की आँखें खुलती हैं तब वो किसी मशीन के अंदर खुद को पाता है और इस दौरान डॉक्टर उसके मुँह में एक ट्यूब लगाने वाला था ताकि वो पीने वाले पानी को उसके मुँह में डाल सके। अब अगली सुबह हम देखते हैं डॉक्टर अपने लोगों के लिए एक पार्टी ऑर्गेनाइज करता है। इधर डॉक्टर हाइना को किडनैप करके कमरे में बंद करके उसके साथ रेप करने की कोशिश करता है, लेकिन तब तक लोखार्ट आकर उसे बचा लेता और इन दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। तभी वो डॉक्टर यहाँ पर लोखंड को अपना असली चेहरा दिखाता है। वो अपने मुँह से अपने चेहरे को नोच निकालता है और उसकी शक्ल एक शैतान नुमा भयानक बन जाती है। ऐसे लग रहा था कि वो किसी वायरस से ग्रसित हो। तभी लोकट अजीब सी चीज़ उठाकर उसके ऊपर फेंक देता है, जिसकी वजह से वहाँ पर आग लग जाती है और डॉक्टर जलने लगता है। अब धीरे धीरे वो आग पूरे स्पा सेंटर में फैलने लगती है, लेकिन इस आग से डॉक्टर का कुछ नहीं बिगड़ता। अब डॉक्टर लोखंड को मारने वाला था, तब तक हाइना पीछे से आकर डॉक्टर पर हमला कर देती है और उस डॉक्टर की जोरदार चोट लगने की वजह से वहीं पर मौत हो जाती है। अब हाइना और लोखंड दोनों साथ में मिलकर भागने लगते हैं, लेकिन रास्ते में इनका एक्सीडेंट हो जाता है और इस कार में लोखंड के कंपनी वाले ही होते हैं, जिन्हें देखने के बाद उसे काफ़ी राहत महसूस होती है। लोखंड के आदमी उसे वापस अपनी कंपनी लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन वो हाइना के साथ कहीं और निकल जाता है।
और उसकी एक डेविल स्माइल के साथ इस कहानी का यहीं पर।